नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे retotaling rechecking result के बारे में, और यहाँ पे हम आपको रिजल्ट चेक करना सिखाएंगे कि आप अपने मोबाइल से रिजल्ट चेक कैसे करें। अगर आपके पास पासवर्ड सेंड किया गया है तो आप पासवर्ड के साथ में चेक करना बताऊंगा, और अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप पासवर्ड के बिना कैसे चेक करें अपना रिजल्ट, वो भी मैं आपको बताऊँगा। जैसा कि स्टूडेंट्स का कमेंट आया था कि सर retotaling rechecking के ऊपर वीडियो बनाइए, तो उसी प्रकार से हमने इस टॉपिक पर वीडियो बना दिया। तो आगे अगर कोई स्टूडेंट कमेंट करता है और टॉपिक को लेकर, तो हम उन टॉपिक पर भी वीडियो अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं आप अपना रिजल्ट चेक कैसे करें, वो मैं आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका रिजल्ट अभी डिक्लेयर हुआ है या फिर नहीं हुआ है, और जिन स्टूडेंट्स का अंडर प्रोसेस बता रहा है या फिर नो चेंज बता रहा है तो उसका क्या मतलब है। सबसे पहली बात, अगर आपके रिजल्ट में अंडर प्रोसेस लिखा आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपका रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है, क्योंकि जो retotaling और rechecking का रिजल्ट है वो एक साथ डिक्लेयर नहीं किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स पहले अप्लाई कर देते हैं Rechecking के लिए और कुछ स्टूडेंट्स लेट अप्लाई करते हैं। तो इस वजह से जिनने पहले अप्लाई किया उनका रिजल्ट पहले आ जाता है, और जिनने लेट अप्लाई किया तो उनका रिजल्ट लेट डिक्लेयर किया जाता है। तो इस वजह से अंडर प्रोसेस बताता है। और बहुत से स्टूडेंट्स का नो चेंज बता रहा है, तो नो चेंज मीन्स उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, उसके मार्क्स इंक्रीज़ नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे अगर चेंज लिखा आ रहा है तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आपकी मार्कशीट डाउनलोड करना सिखाऊंगा कि आप अपनी जो मार्कशीट है आगे की उसमें नंबर इंक्रीज़ हुए हैं वो मार्कशीट कैसे डाउनलोड करें। तो चलिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं अब आप अपना रिजल्ट चेक कैसे करें। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले गूगल में ले चलता हूँ। सबसे पहले आपको अपने गूगल में पहुँच जाना है और आपको RBSE search करना है। RBSE आप यहाँ सर्च करेंगे तो आपके सामने एक लिंक आएगी, यहाँ पे आप देख रहे होंगे फर्स्ट नंबर पे जो लिंक है आपको इस पर क्लिक करना है। Then इस पर क्लिक करेंगे आप तो आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको राइट साइड में राइट साइड में अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे थर्ड नंबर पे जो लिखा है स्क्रूटिनी 2020 समीक्षा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे अब आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और यहाँ पे स्टेप वन दिख रहा होगा, उसके बाद स्टेप टू। आप यहाँ पे लॉगिन भी कर सकते हैं अगर लॉगिन करना चाहें, लेकिन आप लॉगिन ना करें। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आप स्टेटस कैसे देखें। तो यहाँ पे आपको चेक your copy status पर क्लिक करना होगा। चेक your copy status, आप इस पर क्लिक करिए, फिर आपके सामने एक नया इंटरफेस इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप ऊपर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप बिना पासवर्ड के चेक कर सकते हैं अपना स्टेटस, कॉपी स्टेटस है जो। और उसके बाद अगर आपके पास पासवर्ड है, जो पासवर्ड सेंड किया गया था आपके पास, अगर पासवर्ड है तो आप पासवर्ड के साथ यहाँ पे चेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले ऊपर बिना पासवर्ड के चेक करिए आप, रोल नंबर डालना होगा यहाँ पे। सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर आप डालिए, इसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालिए एंड यहाँ पे आपको व्यू स्टेटस पर क्लिक कर देना है। Then इसके बाद अगर आपके पास पासवर्ड है तो आप पासवर्ड के साथ कैसे चेक करें, तो यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना होगा और जो भी पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सेंड किया गया है आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा। तो यहाँ पे उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा, आप लॉगिन कर पाएंगे यहाँ से। और अगर आप ऐसे स्टेटस देखना चाहते हैं तो आपको व्यू स्टेटस पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो I hope video आपको पसंद आया होगा। यहाँ पे वीडियो को ख़त्म करते हैं। अगर आपके मन में कोई भी डाउट या कमेंट हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमारे पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।